इस दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं जो दुखी ना हो। वो कहते हैं ना, कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन भी न रहते उदास, थोड़े थोड़े सब दुखी, बस सुखी राम का दास। सुखी वही है जिसको हकीकत का पता है, जिसने इस दुनिया रूपी तमाशे को समझ लिया है, वही सुखी है। जब भी किसी इंसान को कोई परेशानी आती है तो वो भगवान को याद करता है। लेकिन क्या हो कि हमें कोई एक ऐसा मंत्र मिल जाए कि जिसको पढ़ने के बाद हमारे दुख दर्द परेशानियां विपदा सब हमारे जीवन से चली जाए। दुख परेशानियां विपदा जब भी आए तो हम एकदम से शांत रहे, हम कभी भी उसमें दुखी ना हो। तो आज की जो बहुत कहानी मैं आपको सुनाने वाला हूँ, इसके अंदर आपको एक ऐसा ही मंत्र मिलने वाला है। उसको पढ़ने के बाद आप कभी भी ना दुखी होंगे। ये परेशानियां दुख कितने भी आ जाए तो आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। बस आपको उस मंत्र को याद रखना है। वो मंत्र बहुत छोटा है लेकिन इसका कार्य बहुत बड़ा है। हमारी पूरी सृष्टि, हमारा पूरा ब्रह्मांड, इस दुनिया में जितने भी जीव जंतु है, जितने भी मनुष्य है, सभी इसी मंत्र पर टिके हुए हैं। यदि आप किसी परेशानी में, किसी विपदा में हो, बस इस मंत्र को पढ़ लेना, आपके सारे दुख दर्द, सारी पीड़ा खत्म हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। एक समय की बात है, एक नगर का राजा अपने नगर में यह ऐलान करवाता है कि जितने भी ज्ञानी पुरुष है, जितने भी साधु संत है, उसको हमारे राज्य में बुलाया जाए। पूरे नगर में यह ऐलान करवा दिया, जिसने भी शास्त्रों का अध्ययन किया है, जिसको भी थोड़ा बहुत ज्ञान हो, वो हमारे राज्य के दरबार में आ जाए, राजा उसे बुला रहा है। सभी विद्वान, सभी शास्त्री, सभी ज्ञानी पुरुष राज के दरबार में पहुंचे और जब बैठे थे और तभी राजा ने उन सब से कहा कि मुझे एक ऐसा मंत्र चाहिए कि जिसको पढ़ने के बाद कितना भी दुखी आदमी हो, कितनी भी पीड़ा में हो, वो एक मिनट के लिए अपना सारा दुख, सारा दर्द भूल जाए। उस मंत्र को पढ़ने के बाद ना कोई परेशानी रहे, ना कोई दुख रहे। ऐसा मुझे कोई शक्तिशाली मंत्र निकाल कर बताओ और मुझे वो मंत्र चाहिए। अब जितने भी वहाँ पर साधु संत, जितने भी ज्ञानी बैठे थे, सभी अपने शास्त्र पढ़ने शुरू करते हैं, सभी अपनी किताबें टटोलना शुरू करते हैं और उसके बाद वो सारे ज्ञानी पुरुष अपनी अपनी बात बताते हैं, जो जो बात उन ज्ञानियों ने सीखी थी और जिससे दुख दर्द कम किया जा सकता है, जो परेशानियों को मिटाया जा सकता है, वो मंत्र राजा को बताना शुरू किए। राजा कोई भी मंत्र पढ़ता तो एक ही बात कहता कि नहीं, इस मंत्र से कुछ भी नहीं होने वाला, ये मंत्र काम नहीं करेगा, मुझे कोई ऐसा मंत्र चाहिए जिसे पढ़ने के बाद दुखी आदमी दुखी होना छोड़ दे, परेशानी में विपदा में कितना भी आदमी हो वो अपनी परेशानी विपदा एकदम से भूल जाए और खुश हो जाए। मुझे कोई ऐसा छोटा सा मंत्र चाहिए। अब वो इतने सारे ज्ञानी पुरुष बैठे थे, उनके पास कोई ऐसा मंत्र था ही नहीं। उसके बाद किसी ने राजा को बताया कि हमारे नगर के अंदर एक गरीब ब्राह्मण रहता है, वो बहुत बड़ा ज्ञानी है, लेकिन हमारे राज्य दरबार में वो पहुंच नहीं पाया क्योंकि वो चल नहीं पाता, वो अभी बूढ़ा हो चुका है।
राजा अपना घोड़ा लेकर उस गरीब ब्राह्मण के घर जाता है और गरीब ब्राह्मण से जाके यही बात कहता है कि मुझे दुनिया का एक ऐसा शक्तिशाली मंत्र चाहिए जिसको पढ़ने के बाद कितने भी विपदा में आदमी पड़ा हुआ हो वो खुश हो जाए, कितने भी परेशानी में आदमी हो वो परेशान होना छोड़ दे, दुखी आदमी दुखी होना छोड़ दे, ऐसा शक्तिशाली मंत्र मुझे चाहिए। उसके बाद वो गरीब ब्राह्मण कहता है कि मेरे गुरु ने मुझे एक अंगूठी दी थी और इस अंगूठी के अंदर दो कागज़ है। अब उन दोनों कागज़ पर क्या लिखा है ये तो मुझे नहीं पता, क्योंकि मेरे गुरु ने कहा था कि जब भी तुम इतनी परेशानी में आ जाओ, इतना तुम्हारे पास दुख हो जाए कि सारे रास्ते तुम्हारे लिए बंद हो जाए, जब तुम्हें कोई रास्ता नजर नहीं आए कि बस अब जिंदगी का अंत होने वाला है, उस समय इस कागज को पढ़ना। और दूसरे कागज पर लिखा है कि तुम बहुत ज़्यादा खुश हो जाओ, जब तुम्हें लगे कि मैं दुनिया का सबसे सुखी आदमी हूँ, कि तुम उस सुख में बहुत ज़्यादा घमंड में भर जाओ, उस समय दूसरे कागज को पढ़ना। तो राजा, मेरी ज़िंदगी में ना तो कोई दुखी वाला पल आया और ना ही कोई खुशी का पल आया, इसीलिए मैं अंगूठी के अंदर दोनों कागज़ को नहीं पढ़ पाया। ये अंगूठी मैं आपको दे रहा हूँ, आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दुख आ जाए उस समय एक कागज़ को पढ़ना, और यदि तुम बहुत ज़्यादा खुश हो जाओ तो उस दिन दूसरे कागज़ को पढ़ना। ये कहते हुए वो ब्राह्मण वो अंगूठी राजा के अंगुली में पहना देता है और उसके बाद राजा अपने घर चला जाता है। राजा को पता था कि मैं अभी पूरी दुनिया का सबसे बड़ा सुखी इंसान नहीं हूँ, इसलिए मैं इस कागज़ को नहीं पढ़ सकता। जिस दिन मैं खुश हो जाऊंगा उस दिन मैं इस कागज़ को पढ़ूंगा। लेकिन राजा को नहीं पता था कि वो दुखी भी हो सकता है, उसके ऊपर ऐसी विपदा भी आ सकती है। अब धीरे धीरे समय निकलता गया। एक दिन पड़ोसी राज्य के दुश्मन राजाओं ने उस राजा पर हमला कर दिया और उस राजा को हरा दिया। अब वो राजा और कुछ सैनिक ही बचे और वो जंगल में भाग गए। अब वो राजा राजा नहीं रहा तो धीरे धीरे उसके सैनिक कम होते गए। वो जंगल में भटक रहा था, उसके पास कुछ भी नहीं था। पास में कोई दो चार सैनिक बचे थे, वो भी अब चले गए क्योंकि ना तो वो राजा रहा और ना ही उसको सुरक्षा की जरूरत थी। अब राजा अकेला हो गया। अब दुश्मन की सेना भी राजा को ढूंढ रही थी और राजा जंगल जंगल भटक रहा था। राजा को लगा कि एक दिन राज्य का राजा था, मौज कर रहा था और आज मेरी क्या हालत हो गई। वो भगवान को कोसता और कभी कभी भगवान से अरदास करता कि भगवान मुझे बस कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे वापस अपना राज्य दे या ना दे, बस मुझे सुख का जीवन दे दे और कुछ नहीं चाहिए। ऐसे करते करते राजा जंगल में भटक रहा था। तभी उसको हाथ में पहनी अंगूठी याद आती है और उसको ब्राह्मण को कही हुई बात याद आती है। उस ब्राह्मण ने कहा था कि जब भी ज़्यादा विपदा पड़ जाए, कोई रास्ते ना दिखे, उस दिन एक पत्थर को काट कर पढ़ना और वो दुखी वाला पत्थर पढ़ना। तभी वो राजा ऊपर से उस अंगूठी का पत्थर हटाता है और नीचे से एक कागज निकालता है और उस कागज पर जो वाक्य लिखा था उसको पढ़कर राजा हंसने लगा।
जोर जोर से हंसने लगा। पूरे जंगल के अंदर राजा की हंसी फैल गई। वो इतनी तेज और इतनी खुशी से हंस रहा था, ऐसा लग रहा था कि जैसे इस राजा ने अपना राज्य वापस पा लिया हो। उस कागज के अंदर लिखा था कि ये समय भी बीत जाएगा। और राजा जैसे ही इसको पढ़ता है और राजा को एहसास होता है कि कागज में लिखी हुई बात सौ प्रतिशत सही है। आज भले ही मैं ये परेशानी देखकर, ये दुख देखकर परेशान हो रहा हूँ, लेकिन आने वाले समय में ये दुख दर्द मिट जाएंगे। शायद हो सकता है मेरा राज्य मुझे वापस मिल जाए। अरे राज्य ना मिलेगा तो कम से कम सुखी की ज़िंदगी बिता लूँगा, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। अब राजा उस कागज़ को पढ़ा और बहुत ज़्यादा खुश हो गया। उसने वापस अपनी सेना बनाने की सोची। आसपास में जो जंगल में लोग रहते थे उनको इकट्ठा करना शुरू किया। उनको बताया कि वो एक राजा है। लोग भी धीरे धीरे उनके साथ जुड़ते गए। कई वर्षों बाद वो राजा अपने पास एक मजबूत सेना बना लेता है और वापस अपने राज्य पर आक्रमण करता है और दुश्मन राजा को हराकर वहां से हटा देता है और राजा वापस अपने राज्य की गद्दी पर बैठ जाता है। पूरे राज्य के अंदर खुशी का माहौल था। सब लोग नाच रहे थे, वहाँ की सेना नाच रही थी, वहाँ की प्रजा नाच रही थी कि इतने वर्षों की गुलामी के बाद हम वापस अपने पुराने राजा के अधीन आ गए हैं। वो खुशी से झूम रहे थे, राजा भी नाच रहा था। तभी राजा को उस ब्राह्मण की कही हुई बात याद आती है कि उसने कहा था कि जब तुम बहुत खुश हो जाओ, अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ पा लो, उस दिन ये कागज़ को पढ़ना। और आज मेरे लिए बहुत ही बड़ा खुशी का दिन है क्योंकि मैंने अपने राज्य को वापस पाया है। इससे बड़ी खुशी और भला क्या होगी। और वो राजा खुशी खुशी में उस दूसरे कागज़ को निकाल कर पढ़ता है और जैसे ही उस कागज़ को पढ़ता है राजा मायूस हो जाता है। राजा के चेहरे पर मीठी मीठी उदासी और मीठी मीठी खुशी थी। ना वो हंस रहा था और ना ही दुखी था। सब जो लोग नाच रहे थे वो भी रुक गए कि राजा इतना खुश होते हुए भी इनका चेहरा इतना साधारण क्यों हो गया, आखिर इस कागज में ऐसा क्या लिखा है। तभी एक आदमी पास में आता है और कहता है, राजा साहब, क्या आपको ये जश्न अच्छा नहीं लगा? आपके चेहरे को देखकर लगता है कि आप खुश नहीं हैं। तभी वो राजा उस कागज को उस आदमी के सामने करता है। उस कागज पर लिखा था, ये समय भी बीत जाएगा। जिसने भी वो कागज पढ़ा वो सब शांत हो गए। उन सबको पता था कि ये खुशी का दिन भी ज़्यादा दिन नहीं टिकेगा। हो सकता है कि दुश्मनी के चक्कर में पड़ोसी राज्य फिर से हमला कर दे, इसीलिए हमें सतर्क रहना होगा कि वापस ऐसा दुख हमारे राजा में ना पड़े। राजा उन लाइन को अच्छी तरीके से समझ चुका था कि जीवन में ना तो दुख होता है और ना ही खुशी होती है। जीवन में होता है तो बस समय बलवान होता है। कैसा भी समय हो बीत ही जाता है। आज जो परेशानियां हमें तकलीफ दे रही है, हो सकता है कि आने वाले टाइम में वो परेशानी हमें याद भी ना रहे। तो फिर हम इतने दुखी क्यों होते हैं? उस परेशानी में हम इतने दुखी क्यों हो जाते हैं? कोई कोई आदमी तो अपना जीवन खत्म करने के बारे में सोच लेता है। उसे नहीं पता कि ये समय बीत जाने वाला है, ये समय हमेशा के लिए नहीं रहने वाला है। जो दुख होता है वो हमेशा नहीं रहता, एक दिन खत्म हो ही जाता है।
दोस्तों, ये वाक्य जो ये कहता है कि जीवन केवल आना जाना है, यहाँ स्थायी कुछ भी नहीं, और जब कुछ भी स्थायी नहीं है तो किसी भी वस्तु या व्यक्ति या स्थिति से मोह कैसा, क्योंकि वो है ही नहीं, इसलिए कि वो बदल जाएगा, मिट जाएगा, नष्ट हो जाएगा और हमारी सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। क्योंकि हम जहदोजहद इसीलिए करते हैं कि उसे बरकरार रखने के लिए करते हैं, लेकिन वो बरकरार नहीं रहेगी, एक दिन वो समाप्त होना ही है। क्योंकि प्रकृति ने बनाया ही ऐसा ही है, जो चीज़ बनी है उसको एक दिन नष्ट होना ही है। इसी वाक्य में पूरा जीवन जुड़ा हुआ है। जो सुखी आदमी इसे पढ़ ले तो वो दुखी हो जाएगा और दुखी आदमी पढ़ ले तो सुखी हो जाएगा। अगर कभी आपका समय बुरा या प्रतिकूल चल रहा है तो मान कर चले कि अच्छा समय भी स्थायी नहीं रहा तो बुरा समय भी स्थायी नहीं रहेगा। बुरे के बाद अच्छा, अच्छे के बाद बुरा आता रहेगा। हमें सामान्य तरीके से रहना चाहिए, हमें सुख दुख को एक ही तरफ से देखना चाहिए। हाँ, हो सकता है कि सुख में आप ज़्यादा सुखी हो जाओ और दुख में आप इतने दुखी हो जाओ कि आपको ये दुख सताने लग जाए। हर आदमी को सताता है, लेकिन ये लाइनें याद रखनी है, इस लाइनों को भूलना नहीं है। और ये लाइनें इसीलिए कही गई है कि आप दुखी में दुखी ना हो, दुखी होने से वो दुख नहीं मिटेगा। यदि आपके जीवन में कोई परेशानी आती है तो संयम के साथ उसका समाधान ढूंढो। चिंता करने से, उस परेशानी को लेकर बैठ जाने से कुछ नहीं होता। आप उसका समाधान ढूंढिए। और ऐसी दुनिया में कोई दुख, कोई परेशानी नहीं है जिसका कोई समाधान ना हो, क्योंकि हर दुख पैदा हुआ है तो उसको मिटाने के लिए कोई ना कोई चीज़ ज़रूर बनी है, कोई ना कोई समाधान ज़रूर बना है। बस उसको ढूंढिए, प्रयास कीजिए। दुख में दुखी होके बैठ जाने से कोई फ़ायदा नहीं है। वो आपके शरीर को तकलीफ देगा, वो आपके मस्तिष्क को कमज़ोर करेगा, आपके शरीर को कमज़ोर करेगा। और यदि आप शांत होकर उसका समाधान ढूंढेंगे तो वो दुख, वो परेशानी आपकी ज़िंदगी से चली जाएगी। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानी? उम्मीद है ये कहानी आपको पसंद आई होगी। हम आपके लिए ऐसी ही कहानियाँ लाते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।